Good morning students. तो आज का हमारा टॉपिक है इंटरफेज। इंटरफेज के अंदर सबसे पहला फेज कौन सा था? जी वन फेज। तो हम जी वन फेज जा रहे हैं करने, तो जी वन फेज देखेंगे। तो इंटरफेज के अंदर, इंटरफेज, ठीक है, इंटरफेज के अंदर सबसे पहला टॉपिक है जी वन फेज। तो जी वन फेज का ऑल्सो कॉल्ड क्या क्या कह सकते हैं, ऑल्सो कॉल्ड, ठीक है, इसको हम कह सकते हैं, हम यहाँ थोड़ा डायग्राम बनाएंगे और उसका नेमिंग भी साथ साथ में करेंगे। तो हमने पढ़ा था इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर पढ़ा था, ठीक है, कि ये Cell Cycle होता है, इसमें थ्री पार्ट्स होते हैं। ये वाला हो गया एम फेज, यहाँ से यहाँ तक क्या था, एम फेज पढ़ा था पिछले क्लास में, एम फेज, ओके। और इसमें तीन पार्ट डिवाइडेड था, हमने देखा था ये थ्री पार्ट्स डिवाइडेड थे, ये जी वन, एस और जी टू। तो हम इनकी बात नहीं करने वाले, हम बात करने वाले जी वन की, सिर्फ किसकी, यहाँ से यहाँ तक ये जो इंटरफेज है, यहाँ से यहाँ तक ये जो इंटरफेस है, इसकी बात करने वाले हैं, इंटरफेज, ओनली जी वन की बात करने वाले हैं हम। किसकी? जी वन। तो जरा देखो जी वन किसके किसके बीच में है, ठीक है, जी वन किसके किसके बीच में, आप देखो जरा, जी वन जो किसके बीच में, ये माइटोसिस के फेज, एम फेज के और एस फेज के, किसके बीच में, एस और एस और एम के फेज में, यानी माइटोसिस फेज के बीच में है और M phase, meiosis and mitosis दोनों हो सकता है, या डिवीजन फेज कह सकते हैं। तो इन दोनों के बीच में ये है, इन दोनों के बीच में ये है। तो आप कह सकते हो कॉरेस्पॉन्ड टू इंटरवल बिटवीन, ठीक है, ऑल्सो कॉल्ड कॉरेस्पॉन्ड, यहाँ पे इसका क्या क्या नाम हो सकता है वो पहले देख लो, ऑल्सो कॉल्ड कह दिया हूं तो G one phase, gap one phase कह सकते हैं इसको, गैप वन फेज के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसके बाद क्या आता है, एस फेज, तो ये सिंथेसिस फेज है, तो इसके बाद आता है ना, ये इधर चल रहा है, किधर चल रहा है, ये इधर आ रहा है, सब ऐसे जाते हैं ना, ऐसे इस तरह से जाते हैं। तो ये जब इधर आता है जी वन फेज, तो इसको कह सकते हैं प्री है, सिंथेसिस से पहले वाला फेज है, ये सिंथेसिस से पहले वाला फेज है, तो इसको कहेंगे प्री सिंथेसिस फेज भी कह सकते हैं, प्री सिंथेसिस, सिंथेसिस फेज, ओके। अब इसके बाद है क्या है, इसके बाद तो पोस्ट माइट एम फेज भी कह सकते हैं, क्योंकि ये इसके बाद आ रहा है, तो ये पूरा कंप्लीट होने के बाद ही आ रहा है ना, तो पोस्ट एम फेज भी कह सकते हैं, G one phase, post M phase, एम फेज भी इसके क्या बोल सकते हैं। तो पोस्ट एम फेज क्या हुआ, ये कंप्लीट हुआ तो इसको पोस्ट एम फेज भी कह सकते हैं। इससे पहले आ रहा है तो इस प्री सिंथेसिस फेज कह सकते हैं। खुद का नाम जी वन फेज है तो जी वन फेज भी कह सकते हैं हम। तो gap one phase, pre synthesis phase, post M phase, इन्हीं को हम बोलते हैं, ठीक है। अब ये है क्या, ठीक है, जी वन फेज आखिर क्या चीज है, कहाँ प्रेजेंट है, लोकेशन क्या है इसका, तो कॉरेस्पॉन्ड टू इंटरवल, यानी आप कह सकते हो G one phase, G one phase correspond, correspond to the interval, interval between M phase, between क्या, growth of M phase, M phase and M phase and DNA replication, initial of DNA replication phase, initial of DNA replication phase, यानी किन किन के बीच में डीएनए रेप्लिकेशन फेज, यानी एम फेज और डीएनए रेप्लिकेशन का इनिशिएशन कहां से हो रहा है, यहां से हो रहा है, तो इन दोनों के बीच में कौन है, जी वन फेज है। क्लियर। तो first phase of, first phase of growth है ये, फर्स्ट फेज ऑफ ग्रोथ, इनको हम और भी कह सकते हैं first phase of growth, first phase of growth भी कहते हैं, याद रखना फर्स्ट फेज ऑफ ग्रोथ कहते हैं। सेल इज मोस्ट यानी मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है ग्रो एंड प्रिपेयर करने के लिए, मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है, metabolically active for growth and prepare के लिए, प्रिपेयर भी कर रहा है, ग्रोथ भी कर रहा है, ठीक है। अगर कोई भी सेल यहाँ से शुरुआत हुआ इतना छोटा एक सिंगल, तो इसका साइज यहाँ थोड़ा बड़ा हुआ और थोड़ा बड़ा हुआ और थोड़ा बड़ा हुआ, यह बड़ा होता जा रहा है, यानी इसके अंदर, अ, सेल का लगातार कंटेंट बढ़ा रहा है, सेल का कंटेंट बढ़ा रहा है, अमीनो एसिड वगैरह क्या क्या बढ़ा रहा है हम देखेंगे। न्यूक्लियोटाइड बढ़ाता है, न्यूक्लियोसाइड बढ़ाता है, अमीनो एसिड बढ़ाता है, एटीपी बढ़ाता है और आरएनए बढ़ाता है, ठीक है। तो सिंथेसिस ऑफ व्हाट, तो हम लिखेंगे सिंथेसिस ऑफ, हम देखेंगे यहाँ पे कि क्या क्या सिंथेसिस करता है। Synthesis of nucleotide, nucleotide, synthesis of nucleoside, nucleoside, ATP, ATP, ठीक है, और amino acid, amino acid for histone protein, for histone क्या करता है, फॉर हिस्टोन प्रोटीन, ठीक, यानी क्या क्या बना रहा है जीवन फेज में, क्या क्या काम चल रहा है, न्यूक्लियोटाइड बन रहा है, न्यूक्लियोसाइड बन रहा है, अमीनो एसिड बन रहा है, एटीपी बन रहा है, आरएनए बन रहा है। आरएनए में कौन सा कौन सा आरएनए, आरआरएनए, एमआरएनए और आरएनए भी बना रहा है ये आरएनए। आरएनए कितने टाइप्स का बना रहा है, तीन तरह का, आरआरएनए, एमआरएनए एंड टीआरएनए। ये तीनों का फॉर्मेशन करता है आर एम और, ठीक है, राइबोसोमल मैसेंजर, ठीक है, ये वाला टीआरएनए, ये लास्ट में टीआरएनए है, टीआरएनए ट्रांसक्रिप्शनल आरएनए, ठीक है, ध्यान रखना आपको। तो कोई पूछे आपसे कि जीवन का क्या-क्या नाम हो सकता है, तो जीवन फेज पहले लोकेशन क्या है, तो लोकेशन में आप बताओगे correspond to the interval between the M phase and initial DNA replication phase, यानी एस फेज की बात, शुरुआती दौर के एस फेज की बात कर रहा है। ओके, अब आप बताओगे कि what is the other name of G one phase, also called gap one phase, second post M phase, pre synthetic phase, क्योंकि ठीक है इसके हिसाब से इसका नाम pre synthetic phase, post M phase, खुद जी वन फेज और gap one phase. Okay clear. अब उसके बाद क्या फंक्शन है सिंथेसिस, इसके अंदर क्या क्या हो रहा है, इस, इस समय सेल के अंदर क्या क्या हो रहा है, तो न्यूक्लियोटाइड का फॉर्मेशन करता है, न्यूक्लियोसाइड का फॉर्मेशन करता है, एटीपी का फॉर्मेशन करता है, अमीनो एसिड बनाता है हिस्टोन प्रोटीन कोड करने के लिए और आरएनए कोड करने के लिए, कर नहीं रहा है यहाँ पे, हिस्टोन प्रोटीन बना रहा है, सिर्फ अमीनो एसिड तैयार कर रहा है, अमीनो एसिड तैयार कर रहा है, अमीनो एसिड तैयार कर रहा है, ओके तैयार कर रहा है, और आरएनए भी तैयार करता है, आरआरएनए, टीआरएनए और एमआरएनए। क्लियर। तो हमारा जीवन फेज आपको समझ में आया होगा, एक बार देखो और इसको अच्छे से रिवाइज कर लो। हमने देखा कि जीवन फेज का नाम क्या होता है, क्या सिंथेसिस करता है, ये जो एनसीईआरटी में जो लिखा हुआ है, लेकिन एनसीईआरटी के अंदर कुछ ऐसी बातें हैं जो हमें एक्सप्लेन करके पढ़ना पड़ता है एमसीक्यू के लिए। जरा हम उसकी बात करें तो आपको ये पता है कि जीवन फेज में कोई सेल का डिवीजन नहीं हो रहा, लेकिन क्या सेल ऑर्गेनेल डिवाइड हो रहे हैं, क्या सेल ऑर्गेनेल के साइज बढ़ रहे हैं? तो यस, ऑर्गेनेल का साइज बढ़ रहा है। अगर वो बढ़ेंगे फिर वो फर्दर अंदर डिवाइड होते हैं। सेल डिवाइड नहीं हो रहा, ऑर्गेनेल के नंबर्स उनके इंक्रीज होते हैं और सेल का साइज आराम से इंक्रीज होने लग जाएगा। सेल का साइज इंक्रीज इसीलिए हो रहा है, आपको मैं बार-बार कह रहा हूं, आपको ध्यान रखना है कि ये जो फेजेस हैं, ये जो फेज है, ओके, ये जो जीवन फेज है, यहां से यहां तक ये पूरा कौन सा फेज है आपको पता है, ये इंटरफेज है, इंटरफेज, और इंटरफेज में ये जीवन फेज है। तो जीवन फेज में हमें एक चीज देखना चाहिए कि यहां से जो सेल चला, यहां से जो सेल मतलब स्टार्ट हुआ ग्रोथ करना, यहाँ पे देख रहे हैं इसका साइज इंक्रीज हो रहा है लगातार, ऐसा क्यों हो रहा है? कभी हम सोचें इस बात पे। तो यहाँ पे, यहाँ पे इंक्रीज जो हो रहा है ये साइज, ये size increase cell size maximum Maximum in G one phase. Reason, इसका क्या रीजन है? वाई अगर हम करें, क्वेश्चन ब्रैकेट में रख के वाई पूछ लें तो आपको बताना है, क्योंकि इसमें जो सिंथेसिस हो रहे हैं क्या अमीनो एसिड, आरएनए वगैरह, यानी सारा का रीजन हो सकता है क्या, ये इतने सारे रीजन है। जैसे न्यूक्लियोटाइड हो गया, ओके, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड हो गया, न्यूक्लियोसाइड हो गया, एटीपी वजह हो सकती है, और आपका वजह से organelle, it is a very very important organelle का साइज, ठीक है, ये ऑर्गेनेल भी ध्यान रखना है और अमीनो एसिड की भी बात याद रखनी है। ये सब कंटेंट बढ़ने की वजह से सेल अपने मैक्सिमम साइज को अटेन करता है बहुत तेजी से, रैपिडली यहाँ पे सेल का साइज इंक्रीज होता है। क्या होता है? सेल का साइज इंक्रीज होता है। Increase cell size maximum in G one phase. Okay, why answer nucleotide, nucleoside, ATP, organelle, it is a very very important. Organelle भी यहाँ ग्रोथ कर रहे हैं। Typically largest phase of cycle, typically, लेकिन हम कह नहीं सकते, ठीक है। अब हम देखें कि एम्ब्रियोनिक या नियोप्लास्टिक सेल्स जो होते हैं, embryonic phase of cell cycle या नियोप्लास्टिक सेल्स, ये बहुत तेज डिवाइड होते हैं, ये short phases of cell cycle होते हैं इनके, तो इसलिए हम इनको क्लियरली कह नहीं सकते, लेकिन टिपिकली हो सकता है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, कुछ कंडीशंस हैं जो नीट में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, जरा हम उनको नोट करें। कंडीशंस वन में, cell that more differentiated only stop G one phase. अगर जी वन फेज स्टॉप होता है, may stop G one phase and enter into quiescent stage, यानी जी जीरो फेज में। तो आपको याद रखना है कि ये वाला ऐसा स्टेज है, अगर ये रुक गया, ये अब रुकता क्यों है, इसके पीछे एक रीजन है, क्योंकि यहाँ पे अगर प्रॉपर ये एक जो लाइन है, बॉर्डर लाइन है किसकी, जी वन फेज की लाइन ही है और initiation of, initiation of S phase है, ये एस फेज है, शुरुआती दौर है। तो अगर ये वाला पूरा, ये इसने अच्छे से, इसमें अमीनो एसिड बने हैं, न्यूक्लियोटाइड बने हैं, अच्छे से अमीनो एसिड बने हैं, न्यूक्लियोटाइड बने हैं, एटीपी बने हैं, ऑर्गेनेल बने हैं, सफिशिएंट अमाउंट में सब कुछ जीवन के पास है। जीवन चलने के बाद हर चीज राइट अमाउंट में बन गया सेल के अंदर, जितना जरूरत है एस फेज में जाकर के उसको रिप्लिकेशन करने में। जब वो रिप्लिकेशन करेगा तो उतना ही एटीपी चाहिए, खर्च होगा, उसको हिस्टोन प्रोटीन भी चाहिए तो उसके लिए अमीनो एसिड कोड करके लेके आए, उसको न्यूक्लियोटाइड चाहिए डीएनए बनाने के लिए, न्यूक्लियोसाइड भी चाहिए डीएनए बनाने के लिए, कौन? एस फेज। तो एस फेज कहेगा तभी आओ मेरे पास जब जीवन को पूरा सफिशिएंट अमाउंट में कच्चा माल हो, रॉ मटेरियल हो, अदरवाइज वो अंदर नहीं आने देगा, कहेगा रुको तुम वहीं रहो, तुम बाहर जाओ, तो उसको जी जीरो में चला जाता है। इस तरह के सेल्स क्या करते हैं, वो एक्टिव नहीं हो पाते। अब होता क्या है कि अगर इन्होंने बेहतरीन अच्छे तरीके से इन्होंने अगर अपने मटेरियल को तैयार किया है, इन सबको राइट अमाउंट में तैयार किया है, ठीक है, राइट अमाउंट में प्रिपेयर, प्रिपेयर, ठीक है, इफ प्रिपेयर राइट अमाउंट, अगर राइट अमाउंट में रखा है, तो कंटिन्यू करेगा, कंटिन्यू एंड गो इनटू कहाँ जाएगा, enter into S phase, continue and enter into S phase, no, ठीक है, राइट अमाउंट में होगा तो कहाँ जाएगा, कहाँ जाएगा, राइट अमाउंट में होता है एस फेज में इंटर कर जाएगा, सेल एस फेज में इंटर कर जाएगा, ठीक है। अगर no in right amount, no in right amount, amount of what these things, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड, एटीपी वगैरह, तो क्या होगा, नो कंटिन्यू, कंटिन्यू नहीं करेगा, Cell Cycle कंटिन्यू नहीं करेगा, जी वन से एस में नहीं जाएगा और गोज इनटू, गोज इनटू कहाँ पे, जी जीरो फेज, किसमें, जी जीरो फेज और exit of the cells, cell रुक जाएगा, Cell Division परफॉर्म नहीं, Cell Cycle परफॉर्म नहीं करेगा। अगर ये चीज, लेकिन ये बताएगा कौन इसको, इस सब चीज को बताएगा कि भैया तुम अच्छे अमाउंट में हो, तुम जा सकते हो, तुम जी एस तैयार कर सकते हो। यहाँ पे ये जो आपको ये मैंने डार्क लाइन बनाई है ना, इसको कहते हैं चेक पॉइंट्स। क्या बोलते हैं इसको, चेक पॉइंट्स कहते हैं। ध्यान रखना, it is very very important. इस डार्क लाइन को हम कहते हैं चेक पॉइंट, चेक पॉइंट। अब ये चेक पॉइंट सीसीके होते हैं, साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेज एंजाइम्स होते हैं, ये अलग-अलग टाइप के होते हैं। चेक पॉइंट होते हैं C D K two, C D K one, ऐसे करके ए बी सी डी करके इसके साइक्लिन होते हैं। तो साइक्लिन के टाइप्स वगैरह होते हैं, हम इसकी बात करने वाले हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि ये अगर सेल्स छोटे से बड़ा होते जा रहे हैं, सब कुछ राइट अमाउंट में है तो ये आगे बढ़ेंगे, अदरवाइज ये कहाँ चले जाएँगे, ये आउटसाइड ऑफ द सेल चले जाएँगे। इनको कहते हैं हम जी जीरो फेज। क्या हो जाता है, जी जीरो फेज हो जाएगा, जी जीरो फेज में चले जाएँगे। Okay clear. G zero phase में से अगर एग्जिट होते हैं तो ये बाहर निकल जाएँगे, Cell Cycle परफॉर्म नहीं करेंगे और डिफ्रेंशिएट करके क्या बना लेंगे, परमानेंट सेल्स बना लेंगे। अब परमानेंट सेल्स में आपको पता है परमानेंट सेल्स क्या होते हैं, आपने टिश्यूज पढ़ा होगा तो, नहीं तो आप ये समझो परमानेंट सेल वो सेल्स होते हैं जो डिवाइड फर्दर नहीं करते। लेकिन अगर किसी की प्रॉपर्टी है डिवाइड करने की तो उसको कहते हैं रीडिफरेंस-, रीडिफरेंशिएशन। पहले डिफरेंशिएशन हुआ, सेल आउट हो गया, Cell Cycle से बाहर निकल गया, लेकिन वापस से Cell Cycle परफॉर्म करने लग गया तो उसको कहते हैं डी डिफरेंशिएशन, उसकी प्रॉपर्टी रीगेन हो गई। लेकिन फिर से अगर वापस से वो सेल्स डिवाइड नहीं कर रहा तो उसको कहते हैं रीडिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन और रीडिफरेंशिएशन, यहाँ तीन प्रोसेस हम थोड़ा सा पढ़ेंगे कि क्या होता है इसके बारे में। तो हम जानेंगे कि व्हाट इज मैक्सिमम साइज कब होता है, जब ये सब होते हैं। अगर सब कुछ राइट अमाउंट में है तो सेल एस फेज परफॉर्म करेगा, और राइट अमाउंट में नहीं है तो जी जीरो में। इसको बताता कौन है, चेक पॉइंट। चेक पॉइंट क्या होते हैं, सी सी के होते हैं। क्या होते हैं, सी सी के या सी डी के, सॉरी सी सी के नहीं, C D K, cyclin dependent kinase. कौन होते हैं, सी डी के, फुल फॉर्म है साइक्लिन डिपेंडेंट, डिपेंडेंट काइनेज।
ठीक है, ये चेक करके बताते हैं, ये चेक पॉइंट होते हैं। तो पहला चेक पॉइंट क्या है? चेक पॉइंट वन जो है कहां पे है? वो जी वन फेज के एंड में है और initiation phase of replication phase है। कोई पूछे फर्स्ट चेक पॉइंट कहां पाया जाता है जो बहुत ज्यादा एक्टिव होता है, तो वो कहां होता है? जी वन फेज के एंड में होता है और एस फेज के शुरुआती में होता है। याद रखना ये वाला लाइन, ये पूरा का पूरा एंजाइम सीडीके से बना हुआ है, ये चेक पॉइंट होता है। क्लियर? अब हम बात करेंगे कि एक एक करके पॉइंट्स कि सेल that more differentiated, ज्यादा से ज्यादा कहां डिफरेंशिएट हो रहे हैं? Cell that more differentiated, differentiated at which phase बेटा? एट, एट फेल ऑफ या मे स्टॉप या at the differentiate may stop और फेल ऑफ जी वन फेज। अगर जी वन फेज स्टॉप हो रहा है या फेल हो रहा है, अब कोई भी वजह हो सकती है, ये रहा वजह, न्यूक्लियोटाइड कम हो सकते हैं, न्यूक्लियोसाइड कम हो सकते हैं, एटीपी जीवन में कम हो सकते हैं, ऑर्गेनेल के नंबर्स कम हो सकते हैं, अमीनो एसिड कम होते हैं। इन कोई भी वजहों से अगर जीवन चेक पॉइंट ने मना कर दिया तुमको नहीं जा सकते, तो वो डिफरेंशिएट कर जाएगा। तो याद रखना कि cell that more differentiated may stop और फेल ऑफ जी वन फेज, ठीक है। और तब क्या होता है, अगर जी वन फेल या स्टॉप, जी वन फेल या स्टॉप, ठीक है, cell enter into, cell enter, cell enter into G zero phase, G zero phase. याद रखना अगर जी वन फेज स्टॉप होता है, फेल होता है किन्हीं वजहों से, तो ये कहाँ चला जाता है? जी जीरो फेज में चला जाता है। एग्जाम्पल में आप लिख सकते हो, इसको हम क्यूसेंट स्टेज भी कहते हैं। हम अभी जी जीरो फेज का एक पूरा टॉपिक अलग से पढ़ेंगे हम, ओके। तो एग्जाम्पल में ये heart cell, heart cell, okay, heart cell रखेंगे, ध्यान रखना हार्ट सेल में ऐसा होता है। क्वेश्चन स्टेज को हम जी जीरो यानी ऑल्सो कॉल्ड क्या कह सकते हैं? Also called quiescent stage, quiescent stage. तो ऑल्सो कॉल्ड जी जीरो को क्या कह सकते हैं? क्वेसेंट स्टेज कहते हैं। जी जीरो फेज जो होता है वो re enter the cell cycle, अगर वापस आ जाता है Cell Cycle, तो ये अगर बाहर गया तो आपको याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट, मैं तीन टर्मिनोलॉजी लिखने वाला हूं, ठीक है। अगर outside from the G one phase, ठीक है, अगर कोई भी चीज जी वन से बाहर निकल गया, आउटसाइड चला गया, outside from G one, G one phase या G zero phase, G zero phase से आउटसाइड चला गया, इसे कहेंगे डिफरेंशिएशन। क्या होगा? डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन क्या करते हैं? डिफरेंशिएशन डिफरेंशिएशन में होता क्या है, सेल डिवाइड नहीं करता, अपनी प्रॉपर्टी खो देता है डिवाइड करने की। Regain the property, re enter into, re आप लिख सकते हो re enter into G one phase. तो क्या होगा, अगर आप यहाँ पे जी वन भी कर सकते हो तो कोई बात नहीं, हमें पता है कि जी वन फेल होगा तो ही जीरो में जाएगा। तो outside from G one phase differentiation, re enter into G one phase de differentiation. क्या? डी डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन, विभेदन, पुनः विभेदन, ठीक है। अब हिंदी इसको गुजराती में क्या बोलते हैं आप समझें इसको, ये, अ, डिफरेंशिएशन और डी डिफरेंशिएशन और री डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो इसके बाद से क्या है, री डिफरेंशिएशन के बाद inter, if further, further G one fail, G one fail and out, and out, तो री डिफरेंशिएशन क्या कहते हैं, रीडिफरेंशिएशन, रीडिफरेंशिएशन यानी सेल के जीवन से बाहर गया, जीवन से जी, जी जीरो, जी जीरो से बाहर गया, यानी जी जीरो फेज में जाके अगर एग्जिट होता है तो हम डिफरेंशिएशन कह रहे हैं। वो सेल की प्रॉपर्टी, जो डिवीजन की प्रॉपर्टी थी वो खो दिया, उसने फेजेस के प्रॉपर्टी खो दिया, लूज हो गया। अगर वापस से रिगेन प्रॉपर्टी री इंटर हो रहा है जीवन में तो उसको कहेंगे डी डिफरेंशिएशन। फिर अब अगर फर्दर फिर से वापस वो जी जीरो को, अ, नहीं कंप्लीट कर पा रहे तो कहते हैं re differentiation, de differentiation, de differentiation, de differentiation, re differentiation. Okay, clear. तो हम देख रहे थे री, अ, डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन, री डिफरेंशिएशन। समझेंगे कंडीशन समझेंगे। कंडीशन वन में क्या होगा, वन में होगा कि continue cell cycle, continue cell cycle, ठीक है। अगर Cell Cycle कंटिन्यू है, Cell Cycle G one phase, okay, continue cell cycle G one phase completed, completed, then enter into, then enter into S phase, okay. If fail, अगर if fail the G one, G one phase, enter into, enter into G zero phase. Clear? कहां चला जाएगा? Enter into G zero phase. From किसके लिए? फ्रॉम, फॉर, या लिख सकते हैं फॉर what, फॉर डिफरेंशिएशन के लिए। किसके लिए गया? डिफरेंशिएशन के लिए चला गया, डिफरेंशिएशन।
ओके, डिफरेंशिएशन। अब होता क्या है, if arrested in G zero phase, अगर अरेस्ट हो गया, if arrested हो गया, arrested in G zero phase, ठीक है, कहाँ अरेस्ट हो गया, जी जीरो फेज में, फर्दर दो ही परफॉर्म कर सकता है अगर वो री, री इंटर हो रहा है इनटू जी वन, ठीक है, री इंटर, री इंटर हुआ, re enter into, re enter into G one, enter यानी जी, जी जीरो, ठीक है, re enter into G one phase, तो क्या कहेंगे, डी डिफरेंशिएशन, क्या कहेंगे, de differentiation process, de differentiation. Further, further, further out from G zero, G, G one, क्या कहलाएगा, रीडिफरेंशिएशन, रीडिफरेंशिएशन। जी वन फेल हुआ, बाहर निकल गया, जी जीरो में गया, जी जीरो में अरेस्ट हो गया, तो दो ही परफॉर्म, अगर वापस आता है तो डी डिफरेंशिएशन, नहीं आ-, अगर आने के बाद फिर वापस से चला गया रीडिफरेंशिएशन, ठीक है, फर्दर आउट हो गया तो रीडिफरेंशिएशन। क्लियरली समझ में आ गया। ओके, एग्जाम्पल में अगर टर्मिनली डिफरेंशिएशन हो गया, टर्मिनली डिफरेंशिएशन, तो क्या बोलेंगे, एग्जाम्पल किसका होगा, ये इंपॉर्टेंट है। टर्मिनली वर्ड क्या होता है, टर्मिनली डिफरेंशिएशन किसे कहते हैं, ये यानी एक बार टर्मिनल, टर्मिनली डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन, इसमें क्या होता है, परमानेंट क्या होता है, G zero cells unable to re enter, यानी जी जीरो फेज जैसे ये री इंटर हो रहे हैं ना, इसमें अनेबल हो जाते हैं। टर्मिनली डिफरेंशिएशन में G zero phase, G zero phase unable to enter, unable to re enter, re enter into G one phase, ठीक है, यानी हमेशा के लिए एक बार वो चले गए वापस नहीं आए तो टर्मिनली हो गए। जैसे पैरेन्काइमा है, वापस आके वो क्या करता है, डिफरेंशिएशन करता है, डी डिफरेंशिएशन करता है। इसमें जो नहीं कभी भी करे, एक बार डिफरेंशिएट हो गए वो वापस से नहीं कभी कर सकते। एग्जाम्पल में मसल एंड नर्व, एग्जाम्पल में किसको रख सकते हैं, इसमें कभी टर्मिनली में मसल कभी भी वापस से डिफरेंशिएट, डी डिफरेंशिएशन नहीं आते, और नर्व सेल्स, मसल, ठीक है, और नर्व सेल्स की हम बात करेंगे, ठीक है। ये दोनों टर्मिनली डिफरेंशिएशन होती है, वापस से ये डिफरेंशिएट नहीं करते, ये वापस से जी जीरो से जी वन में नहीं आते, किसी भी तरीके से नहीं आते, ये फेल होने के बाद फेल ही हो जाते हैं। एक बार डिफरेंशिएशन हो गए तो हो गए, टर्मिनली डिफरेंशिएशन होते हैं। क्लियर। अब हम बात करेंगे चेक पॉइंट की, G one check point enter into, ठीक है। अब क्या-क्या हम समझेंगे चेक पॉइंट के बारे में।
तो हम बात कर रहे थे किसकी, चेक पॉइंट्स की। तो G one check point, G one check point, ये जी वन है यहाँ पे, ओके जी वन। तो जी वन का ये जो चेक पॉइंट है यहाँ पे इस तरह से, ये है जी वन चेक पॉइंट। जरा हम इसको समझेंगे जी वन चेक पॉइंट को है क्या। जी वन चेक पॉइंट जो बने होते हैं यहाँ पे होते हैं, वो एक एंजाइम होते हैं। हमने अभी बताया था सी डी के क्या होता है, साइक्लिन डिपेंडेंट, डिपेंडेंट काइनेज, यानी जो काइनेज एंजाइम है बहुत एक्टिवली बाउंड है किसके साथ, साइक्लिन के साथ। साइक्लिन डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, cyclin, cyclins are A cyclin, cyclin A, cyclin B, cyclin C, cyclin D, cyclin E, ठीक है, इतने टाइप के साइक्लिन होते हैं, A B C D E, ठीक है, साइक्लिन के टाइप में ये। अब पूछा जाएगा जी वन पॉइंट में कौन से साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेज होते हैं, सीडीके कौन से कौन से होते हैं। सीडीके भी कितने टाइप के होते हैं, जो सीडीके होते हैं वो भी one type, one two C D K, three C D K, four, five and six, ये भी टाइप होते हैं सीडीके के। C D K one, C D K two, C D K three, C D K four, C D K five, C D K six, जैसे ये होते हैं ए बी सी डी, ठीक है। तो आपको ये समझना है कि यहाँ पे कौन से कौन से होते हैं। तो यहाँ पे सी डी के टू होगा, सी डी के टू होता है, और साइक्लिन, साइक्लिन कौन सा ई होगा, एक ये भी होता है। दूसरा सी डी के फोर होगा और साइक्लिन डी होते हैं, और तीसरा सी डी के सिक्स होंगे और साइक्लिन डी के साथ होंगे। तो ये तीन सी डी के यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, टू, फोर एंड सिक्स। आपको याद रखना है two, four and six cyclin dependent kinase यहाँ प्रेजेंट होते हैं। और ये चेक पॉइंट होते हैं, ये एक तरह के बैरी, ये राइट और what is the function of check point, तो फंक्शन लिखोगे check the amount of, check the amount of raw material of raw material, raw material in G two phase, raw material of G two, sorry G one phase, G one phase in right amount और not, in right amount और नॉट. ये इनका फंक्शन है कि चेक करते हैं कि जीवन जो मटेरियल है, जी, जीवन में जो मटेरियल बना है वो सही अमाउंट में है कि नहीं है। उसको सिग्नल देते हैं, उनको फेल करते हैं, उनको जाने नहीं देते, रोक देते हैं कैसे भी करके। ठीक है, क्लियरली समझ में आ गया। तो हमने देखा अभी पूरा का पूरा एक इंटरफेस का एक फेज, जीवन फेज। जीवन फेज में हमने पढ़ा कि जीवन फेज जो होता है उसका अल्टरनेटिव नेम पढ़ा, post M phase, pre synthesis phase, gap one phase, G one phase, synthesis of nucleotide, nucleoside, ATP. ATP के बाद हमने क्या किया, उसमें ऑर्गेनेल देखा, ऑर्गन के साइज बढ़ने की वजह से मैक्सिमम साइज बढ़ रहा है, मैक्सिमम साइज होने की वजह से वो डिवाइड नहीं कर रहा, ठीक है, मैक्सिमम अटेन कर रहा है। फिर चेक पॉइंट उसको डिसाइड करता है कि क्या जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। अगर नहीं जाना चाहिए, ठीक है, तो उसको जी जीरो में भेजेगा, और जी जीरो से एग्जिट होता है तो डिफरेंशिएशन हो जाता है, वो लूज कर देता है प्रॉपर्टी को। अगर रीगेन करता है जी जीरो, जी जीरो फेज अगर रीगेन करके जी वन में आता है तो डी डिफरेंशिएशन, फर्दर वापस चला जाता है तो रीडिफरेंशिएशन। तो आपको ये सारी बातें क्लियर, चेक पॉइंट का काम क्या है, डी डिफरेंशिएशन क्या होता है, डी डिफरेंशिएशन क्या होता है, ये सारी प्रॉब्लम आपको आई थिंक सॉल्व हो गई होगी। तो आप इसको भी देख लीजिए।